हेलो एब्रिवन कैसे है आप लो तो आज हम डिसकस करेंगे रिसेंटली मिनिस्ट्री ओफ एन्वर्मेंट ने एक रिटन डॉकुमेंट सब्मित की है रिगार्डिंग दा प्रोग्रेस एन इनिशेटिव ताकि फॉरेस्ट कवर अफ इंडिया को बढ़ाया जा सके तो इसके बारे में डिटर में डिसकस करेंगे क्या-क्या प्रोग्रेस हुई है यहां पर फॉरेस्ट कवर के बारे में डिसकस करेंगे तो one of the very important video है बहुत ही topic जो बहुत ही point यहाँ पे आपको exam में देखने को मिल सकते हैं तो इस video को end तक बिल्कुल देखते रहेगा और इस से पहले अगर आप रोको ने हमारे channel को अब तक subscribe नहीं कहा है तो इसको please subscribe कर लिजे ताकि आने वाले ऐसे ही videos के notification इस तरह आपको मिलते रहे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करता है तो recently union ministry of environment forest and climate change ने एक जो written reply जो है लोग सभा को जो है पेश किया है regarding the various initiatives ताकि इंडिया में जो है forest cover को boost किया जा सके तो उसके लिए क्या क्या initiative या फिर प्रोग्रेस हुई है उससे related एक written document submit किया है देखे forest survey of India ये जो अंद आती है ministry of environment के तो ये क्या करती है हर दो साल में एक बार जो है पूरे देश में forest cover की assessment करती है तो ये जो है start हुई थी 1987 से और देखिये यहां पे latest जो finding है ये 2021 के हिसाब से है 2013 का भी फिर आने वाला है तो यहां पे ये finding जो है जो भी statistics आते हैं यहां पे तो ये publish होती है Indian state of forest report जिसको ISFR बोला जाता है तो इस report के हिसाब से भारत के अगर forest और tree cover देखा जाए तो लगभग 8 लाख square kilometer में फैला हुआ है और भारत के अगर percentage में देखा जाए geographical area में तो ये लगभग 24.6% of the geographical area of the country में फैला हुआ है तो ये तो हो गई हमारे देश के बारे में तो क्या आप मुझे अपने जो state है जिस state से आप देख रहे हैं या फिर union territory से आप देख रहे हैं तो उसमें forest cover की percentage क्या है तो ये आप मुझे comment box में लिखके बताईए तो अगर map में देखेंगे तो 2021 का जो finding है तो एक forest map of India अगर आप देख सकेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो mostly हिमालयन रिजन से हैं यहाँ इसमें dense forest आप देखने को मिल सकते नौर्ट इस्टन एडिया में थोड़ असाम में कम देखने को मिलेगा बहुत ही अरुनाचर प्रदेश मनिपूर मिजूरा मेगालया भरा है forest से देन आप देख सकते हैं इस portion में जो चत्तिजगर उरिसा मध् देखने को मिल सकता है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाना comparatively काफी ज्यादा कम है in fact जो महाराश्ट्रा के इस पार्ट में because of the orographic rainfall कम देखने को मिलता है करनाटा का इस पार्ट कम देखने को मिलता है इस side में west background के इस side में भी comparatively काफी कम forestry आपको देखन अगर देखा जाए काफी सारे जगाओ में forestry जो है बढ़ी है राजस्थान में आप देख सकते हैं देन आपको करनाटा का में देख सकते हैं यहाप लेकिन north eastern states में forestry काफी कम हुई है जिसे मीजोराम, मनिपूर, नागालान माइनस में चली गए यहाना कि forestry कम हुई है यहा यहाँ पर कम हो जाए है जाडखान में आप देख सकते हैं बढ़ी है तो positive number यानि कि यहाँ पर देखाई देर स्कॉर किलोमेटर के हिसाब से 2009 के बाद बढ़ी है और negative है मतलब कम हुई है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि भारत के कौन से राज्य में सबसे जादा forest cover है यह आपको मुझे comment box पे लिखके बतानी है तो अगर बात करेंगे कुछ-कुछ government initiative तो बहुत ही important है तो पहले number पे आता है Green India Mission जो start किया गया था 2015 में तो mainly afforestation यानिकी plantation activities के उपर धियान दिया गया था और पीछले 5 सालों में लबग 755 crore investment की गई है लबग 17 अलग-अलग states औ और एक union treatment ताकि forestation effort को जो है एक support मिल सके नेक्स अगर बात करेंगे national afforestation program तो यह भी implemented किया गया था degraded forest जो भी degraded हो गए थी उसको regenerate करने के लिए और adjoining areas को बाद में देखे यह national afforestation program जो है Green India Mission के साथ merge कर दिया गया था नेक्स अगर बात करेंगे नगरबन योजना जो है जिसको launch किया गया था 2020 में तो यहाँ पे नगरबन योजना के तहत लगबग 600 नगरबन और 400 नगरवाटी का अर्बन और पेरी अर्बन एरियाज में 2024-2025 तक उसको बढ़ाने की बात हो रही है यानि कि जो अर्बन एरिय कि प्रिजर्व करना है यानि कि पेर पोधे हो गए यहाँ पे जानवार हो गया यहाँ पे पक्षी हो गई उनको यहाँ पे जो है प्रिजर्व करना है यहाँ और अर्बन ड्वेलर में वहाँ पे quality of life को इंप्रूव करना है नेक्स अगर बात करेंगे compensatory afforestation fund जिसको हम अलग अलग स्टेट में फंड यहाँ पे दिये जाते हैं नेक्स्ट अगर बात रहें यह मल्टी डिपार्टमेंटल एफोर्ट्स तो यहाँ पे देखें नॉट अलग अलग प्रोग्रम्स या फिर स्कीम्स के अंदर भी इंप्लिमेंट करनी चाहिए स्टेट गब्मेंट हो ग यहाँ पे जो और बोडी हो गई यहाँ पे सिविल सोसाइटी हो गई जो लोकल गवर्मेंट हो गई उनकी भी जिनमेदारी होती है कि किस तरीके से फोरेस्ट्रेशन को प्रमोत कर सके इंडिविजल लेवल पर भी हम लोग टार्गेट कर सकते हैं कि अपने जो एडिया है उ तो अगर अलग अलग देशों में आप देख सकते हैं तो मेली यहाँ पे जो भी रेसिदेंसिल एरिया या फिर कॉमर्शिल एरिया है उसके चाड़ों तरफ आजकल जो है फोरेस्ट्री को बहुत ध्यान देके प्लैमिंग किया जा रहा है इन फेक्ट ऐसे ग्रीन बिलिंग इस भी बनाया जा रहा है जहां पे आपको बिलिक में ही प्लांटेशन देखने को मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट अगर बात करेंगे ड्राफ नेशनल फॉरेस्ट पोलिसी तो यह मेंली फोकस करती है क्लाइमेट चेंज की जो एफेक्स है उसको खतम करने के लिए अलग अल यहाँ पे इंपोर्टेंस देना चाहिए और यहाँ पे फोरेस्ट डिपेंडन कम्यूनिटी जो है उनको भी दियान देना चाहिए तो उसके लिए भी अलग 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 एक्स यहाँ पे है तो देखें यह जो एक वीडियो है इसमें थोड़ा सा आपको नॉलेज मिल गया ह लेकिन देखिए फोरेस्ट्री या फिर ऐसे टॉपिक्स के लिए यहाँ पे एक मल्टी डाइमेंशनल एप्रोच होता है जब भी न्यूज आती है हम लोग यहाँ पे डेफिनेटल उसको डिसकस करते हैं और आपको यहाँ पे बोक्स से भी काफी सपोर्ट लेना होगा था यह आपको थोड़ा था प्रिपेर करते हैं पड़िया तो यह था हम लोगा कंप्लीट एनलेसिस रिगार्डिंग दा फोरेस्ट कवर इंडिया और उसके प्रोग्रेश और इनिशेटिव से लिए जो भी डॉकुमेंट एक्चुली मिनिस्ट्र अफ एन्वर्मेंट फोरेस् लाइक कीजिए इसको सब्सक्राइब कीजिए तो आज के लिए बस इतना ही देखते रहे स्टेजी आइस टेक्यार थैंक यू एन जय हिंद